नमश्कार साथियो एक अंग्रेजी दार्शने की कहावत है When fascists rule the country, rule of law is a farce जब ताना शाह किसी देश पर शाशन करें तो कानून का शाशन मजाक या कागज का पुलिंदा बन जाता है आज देश में यही हो रहा है हिंदुस्तान का समविधान और उसकी मरियादा अपराधियों की जंजीरों की बेडियों में कैद है देश का कानून जीब के टायरों के नीचे रोंदा जा रहा है न्याय पालिका और उसके निर्देशों और भावना को जान बूझकर और शडियंत्रकारी तरीके से दर किनार किया जा रहा है और यहां तक की न्याय पालिका का भी सत्ताधारी दल की पुलिस और सीबियाई से विश्वास उठ गया है तो जब समिधान बेडियों में हो अपराधियों की कानून जीप के टायर के नीचे हो न्याय पालिका का पुलिस और सीबियाई से विश्वास उठने लगे तो देश में एराजकता फैलेगी या नहीं सवाल यह है देश की कानून व्यवस्था का रखवाला कौन है देश का ग्रह मंत्री और देश के ग्रह राज्य मंत्री का बेटा ही जब अपराधी हो और पुलिस उससे पुलिस के दामाद जैसा व्यवार करे वो शाशन और प्रशाशन का दामाद बन जाए पुलिस के दामाद जैसा उससे व्यवार हो तो अपराधियों को पकड़ेगा कौन और समयधान और कानून लागू करेगा कौन सवाल ये है देश के ग्रह राज्य मंत्री हैं तीनी महुद्य अजे टेनी और इन अजे टेनी महुद्य जो हैं इनका बेटा हत्या का आरोपी है और उत्तर प्रदेश की पुलिस क्या कर रही है उत्तर प्रदेश की पुलिस उसे दामाद बनाकर नोटिस थमा रही है कि आप से हाथ जोड़कर विंती है हत्या के अरोपी मौद्य आप आईए और हो सके तो तकलीफ लेकर पुलिस स्टेशन में तश्रीफ ले आईए ये सब जानते हैं के लखीमपूर कीडी में फाइरिंग भी हुई और फाइरिंग से भी हत्या हुई पर देश की सरकार उच्टम नेले सुप्रीम कोट में जाकर कहती है खोल तो बरामद हुए हैं हो सकता है निशाना ठीक ना लगा हो ये मैं नहीं कह रहा ये देश की सरकार ने आज देश की सुप्रीम कोट में कहा कि फाइरिंग के खोल तो मौके से बरामद हुए हैं हो सकता है निशाना ठीक ना लगा हो किसानों की हत्या के मामले में किसानों पर हत्या का दोस्तो ये कैसा देश बन गया है और एक और संयोग है या प्रियोग है तो मोदी जी बताएंगे पर जरूर देखिए कि बेटा हत्या का मुल्जिम और बाप हत्या का आरोपी मैं किसी अपराधी की बात नहीं कर रहा दाउद इबराहिम की या किसी और की मैं इस देश के ग्रह मंत्राले में बैठे आज भी जो साउथ नौर्थ ब्लोक में बैठे लोग हैं उनकी बात कर रहा हूँ बेटा हत्या का मुल्जिम बाप हत्या का आरोपी और मोदी जी ने ऐसे व्यक्ति को देश का ग्रह राज्य मंत्री बना रखा है तो कानून और समईधान की रक्षा कौन करेगा और बेटे को छोड़िये लखीमपूर खीरी वाले को बाप सीधे सीधे धमकी देता है कि जब मैं देश का ग्रह राज्य मंत्री भी नहीं था मतलब कि उस समय भी बहुत बड़ा गुंडा था और अब तो कानूनी गुंडा बन गया हूँ और कहीं ना कहीं अलाबाद हाई कोट भी संदे के घेरे में है मैं बहुत जुम्मेवारी से कहता हूँ मुझे पता है आप कहेंगे यह आउमाना का मामला है दोस्तों मैं तीन कागच आपको भेज रहा हूँ पहला कागच यह वो हत्या का मुकदमा है जिस पर अपील दायर हुई अलाबाद हाई कोट में यह वो कागच है हाई कोट का मैं इस पर आपका ध्यान आकरशित करूंगा क्रिम्नल अपील 1624 ऑफ 2004 स्टेट ऑफ यूपी बनाम अजे मिश्रा टेनी एन अदर्स देट ऑफ फाइलिंग 19.6 2004 लास्ट लिस्टेड 25 फरवरी 2020 2004 के बाद मामला 2020 में 25 फरवरी को लिस्ट हुआ था दोस्तों आप बताईए आपके दर्शक बताएं इस देश का हर वो नागरिक जो देश के कानून को मानता है वो बताए अगर देश के ग्रह राज्जे मंत्री पर 2004 से 2020 के बीच में कितने साल हुए 15 साल 17 साल 17 साल तक अगर मुकदमा हत्या का लंबित रहेगा तो इस देश में कानून कैसे चलेगा और देखिए ये अदालत का 12 मार्च 2018 का ओर्डर है मैं आपको भेज रहा हूं अलाबाद हाई कोड का केस का नाम है वही स्टेट ओफ यूपी वर्सिस अजै कुमार टीनी एन अदर्स इसमें अजै कुमार टीनी पर हत्या का आरोप चलेगा या नहीं अलाबाद हाई कोड ने 12 मार्च 2018 को ये फैसला अरक्षित रखा था रिजर्व रखा था आज क्या तारीख है 8 अक्टूबर 2021 साड़े तीन साल बीत गए है साड़े तीन साल बीत गए है वो फैसला नहीं आया कि अजै कुमार टीनी पर मुकदमा चलेगा या नहीं हाँ अजै कुमार टीनी जरूर देश के ग्रे मंत्री की गद्दी पर बैठकर साउथ और नॉर्थ ब्लॉक में देश पर शाशन कर रहे हैं क्या साड़े तीन साल बात किसी जज को बहस याद रह सकती है हमारी ये भी मांग है मेरी देश के एक नागरिक के तौर पर पार्टी के प्रवक्ता के तौर पर नहीं आदर नहीं सुप्रीम कोट को इसका भी संग्यान लेना चाहिए जहां उन्होंने बाकी बातों का संग्यान लिया एक स्पेशल बेंच दो दिन में पूरी सुनवाई करे और 20 अक्टूबर को जब सुप्रीम कोट दुबारा केस सुने तो इसका भी निरने आ जाए कम से कम देश को पता तो चले क्या हुआ और साथियो आज दो बड़ी महतपूर्ण बातें सुप्रीम कोट में हुई मैं सुप्रीम कोट का धन्यवादी हूँ एक देश वासी के तौर पर कि उन्होंने कुछ वकील साहिबान की मांग पर सुव मोटो संग्यान लिया वहां कोट ने दो बाते में अदाल सरकार ने दो महतपूर्ण बाते कही पहली ये कही कि हमने मुख्य आरोपी को पेश होने का नोटिस दिया है मुझे बताईए हत्या के ऐसे कितने मुकदमे हैं जहां पुलिस आरोपी को हत्या के आरोपी को पेश होने का नोटिस देती है जाते हैं हाथकड़ी लगाकर पकड़ कर ले आते हैं सचा ही है तो यहां पर क्योंकि इसलिए कि वो मोदी जी के मंतरी का बेटा है मोदी जी यह इसलिए हो रहा है और दूसरा अदालत में ये कहा गोली के सबूत ही नहीं मिले अभी जाच नहीं हुई आरोपी पेश नहीं हुआ कोई पुलिस के पास गया ही नहीं पर यूपी की सरकार ने पहले ही कह दिया कि साब अभी गोली के सबूत ही नहीं मिले यानि क्लीन चिट पेश होने से पहले ही दे दी गई ये पहली बार नहीं है अलावाद हाई कोट ने सेंगर के केस में भी यही कहा था जो आज सुप्रीम कोट ने कहा है वहाँ भी पहले कह दिया था कि कोई जरूरत नहीं है भाजप्पा के उस विधायक को बुलाने की और अदालत ने भी तीन महत्पूर्ण बाते कहीं जो इस देश की मुझूदत दुर्दशा को दर्शाता है पहला उन्होंने कहा कि हम जिम्मेदार सरकार चाहते हैं अगर अदालत को आदित्यनाथ भाजप्पा सरकार के बारे में ये कहना पड़े के वो गैर जिम्मेदार है तो क्या उसे एक शण भी प्रदान मंतरी को सत्ता में बने रहने का अदिकार है अदालत ने कहा ये हम नहीं कह रहे उन्होंने कहा हम एक जिम्मेदार सरकार चाहते हैं और ये जो नोटिस का खेल खेल चल रहा है तुम नोटिस दो मैं लूँगा नोटिस दूँगा तुम लोगे उस पर उन्होंने कहा कि अगर आरोपी कोई साधरन आदमी होता आपके मेरे जैसा या आपके दर्शकों जैसा तो भी क्या सरकार का ये रवया होता इन दो बातों के बाद क्या ये थाबित नहीं होता कि मोदी और योगी सरकारें अपरादियों के साथ खड़ी है समिधान को बेडियों में बांधने वाले अपरादियों के साथ आपकी चुनी हुई सरकारे कानून को टायर के नीचे रोंदने वाले अपरादियों के साथ खड़ी है और फिर अधालत को क्या कहा गया कि हम जजिस के मन की बात समझते हैं तो सुप्री म कोर्ट ने फिर कहा मुड़कर ये जजिस के मन की बात नहीं ये लोगों का संदेश है जो अधालत को सरकार के बहरे कानों तक पहुंचाना पढ़ रहा है और तीसरा ये भी कहना पड़ा कि अधिकारी तो सब आपके अपने हैं यही दिक्कत है और CBI भी कोई हल नहीं कारण आप जानते हैं क्यों तो दोस्तों इस देश की समयधानिक व्यवस्था इस देश के कानून और इस देश की पुलिस और CBI आई अब वो सब संदे से उपर नहीं बिल्ली अगर दूद की रखवाली होगी अगर अपराधी ही S.H. होगा और अपराधी का बाप देश का ग्रह मंत्री होगा तो फिर कानून कहां से लागू रहेगा और जिन्दा रहेगा हम केवल ये कहेंगे आज इस मन से मोदी जी शायद वाजपई जी के कहने से 2002 में तो राजधरम नहीं निभाया पर ये राजधरम निभाने की आपकी कसोटी है तीन अक्टूबर से आठ अक्टूबर तक लखीमपूर खीडी में एक भी हत्यारे को नहीं पकड़ा निर्दोश सत्ता की निर्दोश जो हैं वो सलाखों के पीछे बैठे हैं वो श्रिमती प्रियांका गांदी हो या अन्यनेता गण हो और दोशी टेलिविजन पर खुले आम इंटर्वियू देते हैं अब इस देश की ये हालत हो गई है हमारी एक ही मांग है बगेर किसी देरी के अजे कुमार टीनी को देश के ग्रह राज्य मंत्री के पद से बर्खास्त किया जाए और सभी दोशियों को गिरफतार किया जाए पुलिस, सी बी आई और प्रशाशन तीनों अब जाच के योग्य नहीं हैं ये हम नहीं कह रहें अब तो देश की सुप्रीम कोट भी अपना संदेह जता रही है तो ऐसे में केवल और केवल दो सिटिंग जजिस का कमिशन जैसा महासचिव उत्रप्रदेश प्रभारी श्रिमती प्रियांका गांधी जी ने कहा राहुल गांधी जी ने मांग रखी के फॉरण एक टू सिटिंग जजिस के कमिशन में S.I.T. का गठन करके उनकी देखरेक में तीस दिन के अंदर दोशियों को सजा मिले तभी इस देश में समिधान और कानून बच पाएगा वरना इस देश में समिधान कानून और सरकार तीनों से जनता का विश्वास उठ जाएगा का पाएगा